आप उमीद है सब ठीक होंगे शासान स्टाफ मैं आपको वेलकॉम आप सबको अपने इमान में रखे सबके लिए सिह सलामती वली जिंदिगी आप लोगों को दें तो आज मैं बना रही हूं बहुत डिफरेंट किसम की बिर्यानी बिर्यानी मैंने बहुत किसम की अपने चैनल केजी ही तकरीबन वन अना हाफ केजी मैंने लिए प्यास यह मैंने इनको कट कर लिये इनको मैं कर देते साइड पे और राती चीजे मैं आपको बता रहती है ओएल लिया मैंने 300 ml दही लिया मैंने तकरीबन 3-4 जो है वो टेबल स्कून अध्रक लेसन का पेसली है टू टेब अधरका बना हुआ है यह तकरीबन 4 टेबल स्पून ने बियानी मसाला लिया है दो मैंने लेमन लिया है इनको मैंने दम्यान से इस तरह से कट कर लिया है वन केजी लिया मैंने चिकन और तकरीबन हाफ केजी मैंने लिया है टमैटोस इनको पी मैंने कट कर लिया और यह मैंन आणि आपको बताजी निया है तीन स्टिक्स करीपता लिया में 4 ब्लैक पेपर लिया है मेने 1 टेबल स्पून ये बाधियान के पूल लिया मैं तक्रीबन 4-5 जीरा मेने लिया एiteता बसाबिबल स्पून और लॉंगazing लिया तक्रीबन 10 के करी इसमें यह सारे मसाले, जो साबुत मसाले हैं, इनका अन्यादा कर लेते हैं, जो चिकन है, यह चिकन में आगे लेकर आती हैं, अच्छा जी चिकन को हम मेरिनेट कर लेते हैं, यह सारे मसाले चीजे हम पिछे कर देंगे, और यह चिकन आगे आगे हैं, इसमें हम दलेंगे, मेरे पास म मेरे पास तिका बोटी मसाला है तो यह मैं इसके अंदर इस तरह से तक्रीबन लगा लें यह यह तक्रीबन दो टेबल स्पून था मेरे पास तिका मसाला कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं मेरे पास घर का नहीं पड़ा हो था तो मैंने यह पैकेट वाला नैशनल का दो टेबल स्पून मैंने तिका मसाला डाला है अचा इसके अंदर हम वान टेबल स्पून जो है हमने योगर्ट डाला और इनको हम मिक्स कर लेते हैं इसको मिक्स करके हम तब वीबन आदे घंटे या घंटे के लिए रख देंगे अगर आपके पाद टाइम नहीं है तो आप चिकन में जल्दी हो जाते हैं उसकी आप कर सकते हैं इस तरह से आप इसको लगा लें और इसमेरी सॉल्ट जो है मसाले के इंदर भी होगा लेकिन बाद में हमने मसाले करते हैं इसको भूनना भी है तो उसमें नमक का टेस्ट आज़ेगा अगर आप र्यादा खाते हैं तो आप अंदर हाफ टीस्पून डाल सकते हैं अगर इसमें हम डालते हैं 300 ml बॉलिवर्ड इसमें हम अपने प्यास को फ्राइ करते हैं यह पहले हम चिकन को फ्राइ कर लेते हैं हम आदा खंटा बेट करते हैं फी चिकन को फ्राइ करते हैं बॉलिवर्ड गुश्य अब लिएख जब टे शाइब कर लिए जब बदो करें यह प्रणा दर्यानी को जब बनाता च्राइब करें इंशाला आप लाइब करेंगे यह बहुत भी डिफ्रेंट बिल्यानी में बना रही हूँ इस परा से सारी हम साइड को चेंज कर देंगे तो की दूसी साइड से बिस को हम फ्राइ करेंगे आप मारा प्राइ हो गया है अब इसको निकाल देते और अबला चेपर जाल देए अपित निकाले पेने लिफ्रेंट निकाले प्राइट एधियों तो निकाले प्राइट निकाले हम आईपक्टबशा आए तो बाखी चिकन भी हम रिख के अदर दाल देते हैं और चिर आपको प्रॉय कर लेते हैं और अब लिखने ऑनरा कोसे सिटार्ट से बर खाते हूँ के देखेजी यह दो हमारा दो है वो शुट्राइब है तो इसको भी हम निकाल लेते हैं अब इस के वाभ थाइप करते हैं इसी हो एक यह बाद के अब जय को उटे का तो कि आ रहे इद आ प्राइब प्राइब हो रहे हैं तो इसके साथ जो है हम अद्रग लेशन का प्रेस भी अभी डाल देते हैं जो इसके सब्सक्राइब टो प्राइब बıntल, जो अद्र ouvert के लिए है, यह भी आपोड कि बाद के लिए हम आप प्राइब उसके लिए को अ यह हमने वोहिल करने के लिए मखाले रख लिए तो इसको भी हम साफ प्राय करते हैं हमारी वह हो थी दबर दस आठ गर्यानी पर अब रेटी होगी तो प्रीब मेरे चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें और उमीद है कि आपको जो मैं रेसिपीज बनाती वह अच्छी लगती होगी तरह से हमिस को दुबारा से छोड़े हैं फ्राय होने के लिए अच्छा जी यह ब्याद हमारे फ्राय हो रहे हैं तो इसके साथ ही जो मैं यह मैं लेमन डाल दू लिए अच्छा मेरे पास तीन जी जी है वह मैं तबे लिए थे राइस के जनी एक किलो तो वन अनाफ थी स्कून हम डालेंगे मसाले के अंदर तो यह बहुत दबरदस्ट यह वह इसकी मज़मेंट है बहुत सही और बिल्कुल ना को ज़्यादा थे सोड़ होगा और ना ही काम कि बहुत प्रॉस्पेट यह इसका हो है मज़मेंट यह जो मैंने मसाला लिया है यह बिर्यानी मसाला यह समझ लेकर अगर नेशनल यह कोई कि आप लेते ना बजार का तो वह एक पैकिट होगा चोटा यह मेरे पास खोट यह मैंने जर में बनाया हूँ और इसकी जो रेसेपी मैंने अपने चैनल पर दी हुए है यह हम मिस्ट करने के अंदर अधर दई लिया है मैंने एक पाव मैंने योगर्ट दिया है वो भी हुआ ह हाथ के ऐसी में से ओधिए है कि कि प्रियामी जो हो मसाले के साथ हीमाती है यह नं-दर हम मिक्स घाजेंगे आप हो मैं दाल दूंकर içe हैसक एल्धा दर दो मैं घ्ट सब्सक्राइवाँ जिभी आपक पादगी लोग यह हाँ मैंने ऊपर जही ऐन हैं यह है इस चैनल तो जाल डालती हुआ है कि वान हाफ टीजपून इसके अंडर और आता जो है हम राइस के अंडर डानेगे इसको जो है हम पकने देते हैं जब तक ये मसाला पुरा सौफ नहीं हो जाता फिर उसके बाद हम चिकन डालते इसको हम फ्राइ करेंगे ये हल्की आंटे इसमें अगर और आपने पानी डालना है तो फिर आंटे जाल दे पाटे इसके अंडर डाल देए इसके अंडर डाल देए इसको हम हल्की आंटे पकने के लिए छोड़ देते हैं सब्सक्रणण पाइज हम आप एक पाईसुन संदैश तो इसके अंडर one teaspoon जो हम आप प्यारा दें है तो इसलिए मैं अंडर one teaspoon जो हम और रदचली पॉर्डर भी डाल दिया पें कThere's a color बड़ा प्यार आजहाब को और पर थोड़ी सी स्पाईसिवनेंगी कि मेरा मसाला ज्याद है तो मैंने थोड़ा से स्पूल स्पाइसी करने के लिए एक चमिश्टा है यह वान टी स्पूल जी तो इसके अंदर दस के करीब गया वो मैंने ग्रीन ही लाइची डाली है उसे जो लो पिर्यानी का मदा दबल हो जाएगा मसाले के अंदर तो मैंने डाली थी लेकिन मैंने दस तो यह वो और एक्स्ट्रा डाल दी इसको भूब थलकी आज पर हमने मसाले को पकाने आज जी यह देखे तो मसाला हमारा काफी हट तक हो गया इसको थोड़ा साम और पकाएंगे ताकि इसके अंदर से ओए ने कागा जी तो मसाला हमारा हो गया अब यह चिकन जो है इसके अंदर हम डाल दो और इसको भी हम अंदर चिकन पका देते हैं चार-पांच मिनट वैसे चिकन फ्राइए तो लेकिन उसमें मुरसादे का देस्ट आजे इसलिह हम इसके अंदर एड़ करके चार से फांच मिनट हम मसाले को बनाएंगे यह मसाला जो एको तेर्ट किलो राइस के लिए भी यूज हो सकता है आपने ब्यास कम करने है तो आप अन्केजी भी डाल सकते हैं तो यह जो मसाला है यह हम पांच से साथ मिनट इसको पकने देते हैं तो मसाला जो हमारा बड़ा बनाएंगे देश्टा दबदर सूपर ओई लागे है तो इसके अंदर हम जो है वो मिन्ट डालेंगे ठीक है मिन्ट तकरीवन मैंने यह देखें इसा चार से पांच से तेबल सुपर आप समझें यह मैंने लाले है तो इसको भी साथ हम दो से तीन मिनट बस दो मिनट बलके बस इसको हम पकानेंगे तो इसकी बहुत अच्छी कुष्टूबू है राइस में आए तो देखें ओल जो आ अच्छी को बंद करने लगें और राइस चडा दे लिए तो पानी मैंने चडा दिया इसके आपको एक चीज में से रोंग हो गया कि राइस चुआ है वह वन वन अन-हाफ केजी इसलिए मसाला ज्याता है तो प्यास भी वन अन-हाफ केजी ते में से थोड़ा सा गलत हो गया तो आप दुबरा टाल ऊगाए त्री कां हुआ लिए वा तो अगर कां हुआ तो घटेंगे तो आते हैं वाने दूफ के अढेंडेंगे तो इसको बॉल होनी की छोड़ने कीछोओने तो पानी जो वह बोल होने वाल है तो हम इसके अंदर पर राइस टालेंगें अब इसके गुम्दाइ चाल साबट मसाले लिए थे अंदर डाल देंगे इसको मिक्स कर देंगे इसको हमने तकरीबर 80% जो है वो बॉल करना है 20% बॉल ने करना है जी तो हमारे राइस जो है हमारे बॉल हो रहे है हमने 80% इनको बॉल कर लिए जी तो हमारे राइस जो है उतकरीबर 80% हो चुके तो अब हम इसको इसकी पेश उतार के तहे लगाते है हाँ जी तो राइस मेंने जो है वह लिए ज्रें कर अली इस एक तो यह मैंने जर्दा कलरल लिया ठीकर यालो कलरे इमेने मिल्क के अंदर जो ना इसको बनाया जब आप बनाते हैं तो सबसे पहले जो है मैं यह राइस मैं प्लेट के साथ कारी ताके फिर जल्दी जल्दी हो जाएगा यह राइस की तहे लगाएं किस्ता से इसके ओपर जो है यह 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 जालो कलर कि दालो लुआ हमेश के अंदर अंदर टूपर से शना डालते जाएंगे कि तब जाथ सबस्था ज़रें को इस के उटके हम आज नाज में पर दोगा है तो तो टार यह ज़ाए नगा जाएने जिए ज़िए हम आज आज पर 20 मिनट के लिए दोगे ज़िए तो हम दम को चेक करते हैं तक ज़िए नकी यह ज़िए ज़िए नहीं ज़िए नगी 15-20 विनिट हो चुके है तो इसको हम उपर लिचे कर देते हैं राइस को देखे माशाला से कितने खिले-खिले राइस कोने हैं कोई राइस ने चुटा हुआ इसको हम सब को मिक्स कर देते हैं ताकि उपर नीचे रूगे अच्छी तरह से साथे में एक साथ मिक्स हो जाए बहुत प्यारी हुश्पु आ रही है बहुत दबदस इसका जोना वो टेस्ट होना है तो मैं इसको यह मिक्स कर लूँ और उसके बाद हम इन अदर पांच से साथ मिनट और दम पे रखेंगे ताकि यह प्रोपर लिए दम पे हो जाएं अब हम इसको 5-7 मिनट और दम पे रखते हैं यह तब हम दम को चेक करते हैं तो डम को प्लेशार में रखेंगे अब हम आपसको इसको डिश आउट करके दिखाते हैं हां जी तो हमारा माश्यालला से जो बिरयानी है वो रेडी है अब देखे कितनी जबर्दस इसकी लुक है और इसी तरह ही इसका मज़े का टेस्ट है इसको जरूर बना करें मेरे चैनल को लाइक करें सब्स्राइब करें औ और बैल आइकल को दबाएं अपना बहुत ज्यादर क्याल रखें अल्ला हाफीज